दोस्तों, अगर आपके पास pnb का एटीएम कार्ड है और इसका पिन बनाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि घर बैठे इसका पिन बना लें, तो दोस्तों ये पॉसिबल है। आप घर बैठे अपने मोबाइल से ही pnb के एटीएम कार्ड का पिन बना सकते हैं। तो कैसे बनाया जाता है, इसके लिए अभी आप मोबाइल के स्क्रीन पर ले जाके स्टेप बाय स्टेप pnb का atm pin बनाने वाले हैं। तो वीडियो को प्लीज़ पूरा अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपको प्रॉपर जानकारी मिल सके। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं की, अभी अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे और सामने के ही सर्च बार पे टाइप करना है pnb और सर्च करेंगे तो pnb का ऑफिशियल वेबसाइट आ चुका है। इस पर क्लिक करके ओपन करेंगे तो राइट साइड में लॉगिन का एक बटन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो इंटरनेट बैंकिंग का सेक्शन आएगा, इस पर क्लिक करेंगे। अब फिर से लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे तीन ऑप्शन आ रहा है और सबसे नीचे वाला ऑप्शन मिलता है जनरेट डेबिट कार्ड पिन, इस पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे यूज़र आईडी का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे आपको बताना चाहेंगे इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र आईडी मांगा जा रहा है। अगर आपके पास इंटरनेट बैंकिंग नहीं है तो घबराने का ज़रूरत नहीं है, कल ही आपको वीडियो मिल जाएगा जिसमें बताए हुए हैं कि घर बैठे इंटरनेट बैंकिंग को चालू कैसे करें, जिसमें यूज़र आईडी और पासवर्ड आपको घर बैठे ही मिल जाएगा, बैंक जाने का भी ज़रूरत नहीं है। तो आगे का प्रोसेस क्या होगा लॉगिन करने के बाद अभी आप देख लीजिए, कल अपना यूज़र आईडी बना लीजिएगा। तो चलिए जल्दी जल्दी हम लॉगिन करते हैं। लॉगिन करने के लिए यूज़र आईडी यहाँ पे डालेंगे, फिर कंटिन्यू करेंगे और यहाँ पे पासवर्ड डालेंगे और यहाँ पे कैप्चा डाल के लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करेंगे। दोस्तों हम punjabnationalbank के इंटरनेट बैंकिंग के डैशबोर्ड पे आ चुके हैं। अब यहाँ पे जूम करके आपको बताना चाहेंगे कि बैंक जाके आप जितने काम करते हैं वो सारा के सारा काम यहाँ पे घर बैठे ही कर सकते हैं। इंटरनेट बैंकिंग का सबसे बड़ा फ़ायदा यही होता है, कोई भी काम करना हो इंटरनेट बैंकिंग को लॉगिन कीजिए और आपका काम यहाँ से घर बैठे हो जाएगा। दोस्तों अब बात करते हैं कि अगर आपको ये सुविधा चाहिए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, कल ही आपको वीडियो मिल जाएगा कि इंटरनेट बैंकिंग को घर बैठे चालू कैसे करें, जिसमें यूज़र आईडी और पासवर्ड आपको घर बैठे ही मिल जाएगा, बैंक जाने का भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाला है। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं वीडियो में और अभी बताते हैं कि अपने एटीएम कार्ड के पिन को घर बैठे चालू कैसे करें। उसके लिए यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है जनरेट कार्ड पिन, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आएंगे तो अपने अकाउंट नंबर को सिलेक्ट करना है। सिंपली से इस पर क्लिक करेंगे तो आपके अकाउंट नंबर आ जाएंगे और अकाउंट होल्डर का नेम आ जाएगा। सिंपली से आपको केवल क्लिक करना है और कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे।
और फिर यहाँ पे कार्ड नंबर मांगा जा रहा है, तो उस एटीएम कार्ड पे जो भी कार्ड नंबर होगा उसको यहाँ पे इंटर करेंगे और उसका एक्सपायरी यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके नीचे एक ओटीपी को इंटर करना होता है जो कि आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे आया होगा। अगर ओटीपी नहीं आया है या फिर ओटीपी एक्सपायर हो चुका है, क्योंकि वो बहत्तर घंटे के बाद एक्सपायर हो जाता है, फिर से मंगाना चाहते हैं तो ओटीपी फिर से कैसे मंगाएं, उसके लिए अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से एक मैसेज भेजना होता है। मैसेज में आपको टाइप करना होता है D C P I N capital में स्पेस देंगे और अपना एटीएम कार्ड के नंबर को टाइप करेंगे और मैसेज करना होता है nine two six four zero nine two six four zero या फिर दूसरा नंबर है five six zero seven zero four zero. इस दोनों में से किसी भी नंबर पे आपको मैसेज करना होता है। मैसेज करने के तुरंत बाद ही आपको ओटीपी मिल जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ पे इंटर कीजिएगा और सबमिट वाले बटन पे क्लिक करना है। दोस्तों हमारा पिन सक्सेसफुली बन चुका है और ऊपर में मैसेज आ गया है, आपको पढ़ के बता दें, your debit card pin has been set, please do not share it with anyone. मतलब आपका पिन सक्सेसफुली बन चुका है और कृपया इस पिन को किसी के साथ शेयर ना करें। तो आप इस तरीके से अपने punjabnationalbank के डेबिट कार्ड को पिन को घर बैठे बना सकते हैं। इस पिन को जब चाहें तब चेंज भी कर सकते हैं घर बैठे। इसी के साथ अपने पूरे के पूरे अकाउंट को भी मैनेज कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत हो अपने इंटरनेट बैंकिंग को लॉगिन कीजिए और वहीं से अपने अकाउंट को मैनेज कीजिए। अगर आप जानना चाहते हैं किस तरीके से अपने अकाउंट को मैनेज किया जाता है, सर्विस का लाभ उठाया जाता है घर बैठे, तो आप नीचे कमेंट कर दीजिएगा, उसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो आ जाएगा। और कल वाला वीडियो देखना ना भूलें, इंटरनेट बैंकिंग घर बैठे कैसे बनाएं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर दीजिएगा। चलिए चलते हैं, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में।